हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Satia Industries Ltd से रिलेटेड। हमने इससे पहले भी इससे रिलेटेड वीडियो बनाई है और काफ़ी सारे कमेंट मुझे डेली बेसिस पे आ रहे हैं इससे रिलेटेड कि सातिया क्या खराब हो चुका है, क्या सातिया बेकार शेयर है, क्या लेना चाहिए, क्या बेचना चाहिए। So different kind of questions मेरे पास आ रहे हैं, ठीक है। तो आ, काफ़ी लोग इस पर्टिकुलर शेयर को अच्छा समझ आ, समझते हैं, ठीक है। और इस वजह से अगर हम देखें तो कुछ एक लेवल्स होते हैं, उस वजह से कहीं ना कहीं आ, हम या तो गलत प्राइस पे फंस जाते हैं, ठीक है। और गलत प्राइस नहीं होता, क्या होता है, गलत टाइमिंग होती है, ठीक है ना। तो उसी चीज़ से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे, वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जानेंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor जो कि आपका चैनल है, इसे SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीज़ों को सीखने पे ध्यान दीजिए। चीज़ों को सीखने पे ध्यान देंगे तो पैसा ऑटोमेटिकली आपके पास आएगा। क्या सातिया से रिलेटेड पहले वीडियो बनाई है? बिल्कुल डेफिनेटली मैंने यहाँ पर सातिया से रिलेटेड वीडियो बनाई है, ठीक है। और यहाँ पर आप देखोगे पाँच महीने पहले ही बताई थी और मैंने आप बताया था कि बेस्ट स्टॉक है, पाँच का पीई भी है, ठीक है। और प्राइस की बात करें तो पाँच दस रुपये बीस रुपये ऊपर नीचे ही होगा, इसी प्राइस के आसपास एक सौ तीस रुपये का शेयर, ठीक है। एक महीने पहले भी यहाँ पर वीडियो बनाई है, तो आ रहे हैं इससे रिलेटेड काफी सारे क्वेश्चन यहाँ पर अराइज हो रहे हैं। तो एग्जैक्टली क्या है, क्या क्या हमें यहाँ पर सेल करना चाहिए, बेचना चाहिए, उस चीज़ से रिलेटेड मैं आपको जवाब दूंगा। क्या मेरे पास शेयर है या था, या फिर क्या है, क्या मैं लूंगा, उस सब चीज़ों से भी आ, मैं आपको अवगत कराऊंगा। बट उससे पहले आ, यहाँ पर चीज़ों को सीख लीजिए। सीखने के लिए यहाँ पर आ, वीडियोस बनी हुई है, आप वीडियोस को जब गो थ्रू करेंगे तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको कम आ, यहाँ पर सीखने को मिलेगी, ठीक है। और आपको बारीकियाँ सीखनी है, क्यों, क्या, कैसे और किस तरीके से आप यहाँ पर आ, रिस्क रिवॉर्ड रेशो और रिस्क मैनेजमेंट के साथ अच्छा खासा पैसा बना सकते हो स्विंग ट्रेड में, मिड टर्म इन्वेस्टमेंट में, वो हम यहाँ पर सिखाते हैं। तो आप double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। बेसिक्स टू एडवांस कोर्स है जहाँ पर टेक्निकल रिसर्च फंडामेंटल सब सिखाया जाता है, ठीक है ना। ए टू जी आपको चीज़ें सिखाई जाएगी, आपको बताया जाएगा क्यों आ, कितना रिस्क लेना ठीक होता है, कितना रिस्क से इस रिस्क से ज़्यादा हो जाता है तो कैसे आप यहाँ पर आ, फंसते हुए नजर आओगे, वो सब चीज़ बताते हुए नजर आते हैं। थ्री मंथ्स की hand holding strategy use in stock market, online notes और बीस हजार रुपये का कोर्स है और एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से ये कोर्स पच्चीस हजार रुपये का होने वाला है। तो आप यहाँ पर एनरोल करा सकते हैं, सीख सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और साथ में किसी को काम करना है, पोर्टफोलियो चार लाख, पाँच लाख, पचास लाख, एक करोड़ जितना ही बड़ा है, आप साथ में काम करना चाहते हैं, इन नंबरों को नोट कर लीजिए, साथ में काम करिए, आपको रिजल्ट दिखाई देगा।
साटिया इंडस्ट्री की अगर हम बात करें तो एक सौ तीस रुपए के हिसाब से भी अभी कुछ दिन पहले यहाँ पर वीडियो बनाई थी, लगभग लगभग पंद्रह रुपए उधर से नीचे आ चुका है, ठीक है ना। तो अगर हम यहाँ पर बात करें दस से ग्यारह परसेंट की गिरावट ऑलरेडी हो चुकी है। तो एग्जैक्टली क्या करना चाहिए, क्या बेच देना चाहिए, खरीदना चाहिए? आ, तो सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ कि मेरे पास ये शेयर था, ठीक है, और जैसे ही मैंने इसका परफॉर्मेंस देखा, ठीक है, तो मुझे यहाँ पर आ, पता चला कि इसके परफॉर्मेंस थोड़ा सा डल आता हुआ दिखाई दिया है, तो इस वजह से मैं इस पर्टिकुलर शेयर से क्या हूँ, निकल चुका हूँ, ठीक है। अभी ये मेरे पास शेयर है नहीं, ठीक है। मैं लगभग वन थर्टी फोर रुपीज़ के हिसाब से मेरे पास यहाँ पर शेयर थे, ठीक है। काफ़ी बार ये ऊपर गया भी था बट नहीं निकल पाए, क्यों? क्योंकि यहाँ पर मुझे लग रहा था ये शेयर और ऊपर जाएगा, बट क्या होता है, शेयर बेकार है नहीं, बिल्कुल भी नहीं, शेयर बिल्कुल भी बेकार नहीं है, ठीक है ना। क्या होता है, टाइमिंग का इशू हो जाता है कभी-कभी, ठीक है। हम शेयर तो अच्छा चुनते हैं बट टाइमिंग कभी-कभी हमारी क्या हो जाती है, ऊपर नीचे हो जाती है, जिस वजह से क्या होता है कि जहां पर हमें आ, लेना सही था, एक प्रॉपर स्टॉप लॉस को फॉलो करके अगर हम वहां पर निकल जाते अच्छा रहता, बट कभी-कभी होता है कि हम उस उसे फॉलो नहीं करते और इसकी वजह से हमें लॉस होता हुआ नजर आता है, ठीक है। तो बाय क्या हमें फिर बाय ऑन डिप्स करना चाहिए, वो सभी सवालों के जवाब मैं एंड तक यहाँ पर जब टेक्निकल पे आएंगे तो हम यहाँ पर बातें करेंगे। सबसे पहले साटिया के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे one of the biggest and completely integrated wood and agro based paper manufacture ये बनाती हुई नजर आती है। इस प्रोडक्ट का extremely use in the printing of books, directories, envelopes, diaries, calendar, computer, stationery, copy etcetera. तो ये जो शेयर है ना, काफी बेहतरीन शेयर है, ओके। पेपर के बिजनेस में यहाँ पर दिखाई देता है, ठीक है। और पेपर के जो अभी तक अच्छा परफॉर्म कर रही थी, यहाँ पर क्या है, ये जो पेपर इंडस्ट्री है अब थोड़ा सा शांत होती हुई नजर आई है। क्या शांत हो गई है तो क्या बेकार हो गया? बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। बट आप देखो, देख पाओगे ना, ये शेयर पिछले तीन साल से, मैं कहूंगा कि तीन साल से एक ही रेंज में घूमता हुआ नजर आ रहा है, ना तो ज्यादा भागता है और ना ही ज्यादा गिरता है। बट आप इस शेयर की ऑल टाइम हाई यहाँ पर देखोगे ना, तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि ये शेयर एक मल्टी बैगर शेयर है, ठीक है ना। इसने आप मल्टी बैगर रिटर्न दिया है ये शेयर। यहाँ पर आप देखोगे, अगर मैं इसे लो से इसके हाई को यहाँ पर पकड़ के दिखाऊं तो आपको पता चलेगा बारह हजार परसेंट के रिटर्न इसने आ, कितने टाइम में दे दिया है, इसने दो हज़ार पंद्रह से अभी तक। तो एक बेहतरीन कंपनी यहाँ पर नजर आती है, एज ए रिटर्न दिए है तो उसके पीछे का रीजन होगा। बट आपको ये भी दिखाई दे रहा होगा कि जब भाग गिरता है तो गिरता है, फिर जब भागता है तो भागता है, और ज़्यादा ना तो गिरावट होती है और ना ही ज़्यादा ये भागता हुआ नजर आता है, धीरे धीरे चाहता है बट अपने टारगेट को यहाँ पर अचीव कर लेता है। इको फ्रेंडली पेपर्स है, ठीक है ना। आप इनकी वेब, इनके प्रोडक्ट्स पे आप यहाँ पर जाना चाहते हैं तो इनके प्रोडक्ट्स की तरफ एक बार चले जाइए, विजिट कर लीजिए, देख लीजिए, आपको एक पूरा आइडिया लगता हुआ नजर आएगा। Paper industry cup and cut, cutlery ये कंपनी बनाती हुई नजर आती है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हर तरीके के यहाँ पर इनके प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं एज वेल एज यहाँ पर ये कटलरी से भी रिलेटेड यहाँ पर प्रोडक्ट्स बनाते हुए नजर आते हैं। और जितनी भी कंपनीज हैं मोस्टली इनके क्या है क्लाइंट यहाँ पर है, ठीक है ना, अच्छे खासे क्लाइंट और सारे प्रोडक्ट्स यहाँ पर सेल आउट होते हुए नजर आते हैं। तो अच्छी खासी कंपनी है, कोई परेशानी अभी तक मुझे फिलहाल में नजर नहीं आती, ठीक है। जैसे कि मैंने कहा कि बस टाइमिंग का तो कभी-कभी इशू हो जाता है। मार्केट कैप की बात करें, स्मॉल कैप शेयर है। स्मॉल कैप शेयर जब की हम बात करते हैं तो या तो प्रॉपर स्टॉप लॉस को फॉलो करें जो बताया जाता है, या फिर क्या हो सकता है कि आ, आ, चीजें जब आप ले रहे हो तो फिर स्टॉप लॉस को फॉलो करना ही करना है, ठीक है। स्मॉल कैप शेयर है क्यों? क्योंकि जब आ, गिरता है तो फिर यहाँ पर आप देखोगे तो थर्टी फोर्टी फिफ्टी परसेंट easy होता है। चार का पी है, ग्यारह का पी इंडस्ट्री का है, सस्ता है, मल्टी बैगर रिटर्न दे चुका है, मैं वो भी दिखा चुका हूँ। आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक है, फिफ्टी परसेंट का यहाँ पर डेट है, किसी तरीके की प्लेजिंग नहीं है, वन फिफ्टी टू का हाई है, ओके, और थ्री सिक्सटी टू का यहाँ पर इंट्रेंसिक वैल्यू है। तो यहाँ पर अपॉर्चुनिटी तो बहुत ज़्यादा है, इस चीज़ को याद रखिएगा। बट हुआ क्या, इस बार के रिजल्ट आए कंपनी के, और जब रिजल्ट आए तो क्या होता हुआ नजर आया कि इसकी जो सेल्स है ना वो ईयरली और क्वार्टरली दोनों बेस पे कम आती हुई दिखाई दी। एज वेल एज कंपनी के उस हिसाब से एक्सपेंस भी थोड़े से यहाँ पर कम आए, बट मार्जिन तो इसका बढ़ गया। बट अब देखोगे कि कंपनी का जो प्रॉफिट है ना, ऑपरेटिंग प्रॉफिट, वो कम आता हुआ दिखाई दिया, जो कि क्वार्टरली ईयर बेस पे कम है, और इनका जो नेट प्रॉफिट है वो भी कम आता हुआ दिखाई दिया, जिस वजह से ईपीएस भी कम हो गया। तो कहीं ना कहीं इस पे एक इफेक्ट पड़ता हुआ नजर आया इस पर्टिकुलर शेयर पे। क्या ये ऐसे ही रहने वाला है? ठीक है, तो मुझे लगता है कि कुछ टाइम तक शायद, ठीक है ना, ये अभी लीडर नहीं है मार्केट का, ठीक है, तो हो सकता है कि आपको छह महीने से एक साल तक परेशान करे, ठीक है। टू बी वेरी फ्रैंक, जो मैं है जो बात है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि छह महीने से लगभग एक साल तक ये शेयर आपको परेशान कर सकता है। परेशान इन द सेंस कि एक रेंज में जहां पर ये घूम रहा है उसी रेंज में यहाँ पर घूमता रहे। नीचे की रेंज की बात करें तो नीचे शायद ये शेयर आपका एटी नाइन तक आ जाए, ऊपर की बात करें तो ऊपर यहाँ पर वन फोर्टी, तो उसी के आसपास यहाँ पर घूमता हुआ नजर आएगा। अभी मुझे यहाँ पर ज्यादा तेजी यहाँ पर नजर नहीं आती है। दूसरा, ईयरली परफॉर्मेंस की बात करें तो मैं बता चुका हूँ मल्टी बैगर रिटर्न दिए है, ठीक है, अच्छा खासा बेहतरीन परफॉर्मेंस है, ऐसा परफॉर्मेंस से शेयर भागते हैं, बट ऑलरेडी भाग चुका है, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पर पेशेंस रखना पड़ेगा, ठीक है, और लॉन्ग टर्म का विजन इसमें अपनाना पड़ेगा, तभी जाके यहाँ पर ये सक्सेस हो पाएगा। स्विंग यहाँ पर मुझे लगता नहीं है अभी बन रहा है। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स यहाँ पर बढ़े हैं, साथ में बोरोइंग की बात करें, बोरोइंग भी 400 करोड़ के आसपास की है, ठीक है, उसका भी इफेक्ट कहीं ना कहीं आप देखोगे तो यहाँ पर पड़ता हुआ नजर आता है, ठीक है ना, अच्छे खासे यहाँ पर इंटरेस्ट में जाते हैं पैसे। एक सौ दस करोड़ रुपए इन्होंने वर्किंग प्रोग्रेस में अभी भी लगा रखे हैं, अच्छी बात है। सात करोड़ का इन्वेस्टमेंट कैश भी है सोलह करोड़ का, एज वेल एज यहाँ पर देखोगे कंपनी स्प्लिट भी दे चुकी है दो हज़ार उन्नीस में, डिविडेंड भी यहाँ पर देती हुई नजर आती है, ठीक है, तो ठीक ठाक यहाँ पर सब कुछ अच्छा नजर आता है। और यहाँ पर देखिए पॉजिटिव कैश फ्लो है, हाईएस्ट एवर कैश फ्लो है, तो आ, ऐसे ही इग्नोर नहीं करना चाहिए शेयर को भी।
टाइम ले सकता है थोड़ा सा। प्रमोटर्स की बात करें, प्रमोटर्स यहाँ पर देखिए 52.46% है। एफआईज की बात करें, इसी पर्टिकुलर क्वार्टर में एफआईज ने अच्छी खासी होल्डिंग बढ़ाई है 3.78% की। पब्लिक से शेयर यहाँ पर जाते हुए नजर आए हैं, ठीक है ना। बट यहाँ पर पब्लिक में भी आप देखोगे फिफ्टीन परसेंट की होल्डिंग इनके पास है, इनके पास ग्यारह परसेंट की होल्डिंग थी जहाँ पर ये दो परसेंट की रह गई है और बाकी इन होल्डिंग या तो पब्लिक ने खरीदी है या फिर कुछ एफ आईज ने यहाँ पर खरीदते हुए नजर आए हैं। तो आ, कुछ एच एन आईज यहाँ पर है, इसे भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। एज वेल एज यहाँ पर देखोगे जो डायरेक्टर और प्रमोटर्स है वो लगातार थोड़ी बहुत क्वांटिटी जो यहाँ पर खरीद रहे थे, अभी थोड़ा सा उन्होंने अगस्त में भी बेचा है, ठीक है, सितंबर में भी यहाँ पर बेचते हुए नजर आए हैं। थोड़ा बहुत ही क्वांटिटी बेची है, ज़्यादा यहाँ पर बेची नहीं है, तो पैनिक होने की यहाँ पर जरूरत नहीं है, इस चीज़ को याद रखिएगा। दूसरी बात करते हैं यहाँ पर अब चार्ट से रिलेटेड, तो फंडामेंटल की बात करें तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि आने वाले मुझे लगता है आ, कि एक साल ये इंडस्ट्री थोड़ा सा पेन में रह सकती है। बीच में यहाँ पर यहाँ पर तेजी आती हुई दिखाई देगी, क्योंकि जब आ, सब चीज भागेगा तो ये भी भागेगा। दूसरा बुल मार्केट भी आने वाला है, जैसे बुल मार्केट आएगा तो ये भी भागेगा, उस टाइम आप चाहो तो निकल सकते हो, या फिर अभी क्या करना चाहिए उससे रिलेटेड मैं आपको एक जवाब दे देता हूँ, अपने हिसाब से चीजें बता देता हूँ। तो सबसे पहली बात, मैं इस पर्टिकुलर शेयर से यहाँ पर निकल चुका हूँ, ठीक है ना, आ, आ, तो इसलिए कभी भी मुझे फॉलो मत करिएगा, ठीक है। मैं क्या कर रहा हूँ मेरे हिसाब से यहाँ पर मैं मुझे अच्छा लगेगा मैं यहाँ पर रखूंगा, और मैं भी लॉस में ही निकला हूँ, मैं भी यहाँ पर प्रॉफिट में नहीं निकला हूँ, टू बी वेरी फ्रैंक। और यहाँ पर नजर आ रहा था कि मुझे यहाँ पर पैसे नहीं बनेंगे, जो मेरा लॉस है वो दूसरी जगह रिकवर हो जाएगा। तो पैसे शिफ्ट करना ये एक अच्छी चीज होती है जो कि आप लोग भी कर सकते हो। आपको लग रहा है कि ये शेयर नहीं चलेगा, ये शेयर नहीं चल रहा है, तो आप क्या कर सकते हो, थोड़ा सा लॉस बुक करके दूसरी जगह पर शिफ्ट हो सकते हो, वहां पर आपके पैसे भी रिकवर हो जाएंगे। और रिकवर के पीछे मत भागिए, अपनी इंटेलिजेंस का यहाँ पर यूज करिए। यहाँ पर चीजें अच्छी है, अभी भी कुछ बेकार नहीं हुआ है, बट थोड़ा प्रेशर में है, ठीक है। एक सपोर्ट यहाँ पर नजर आता है, अगर ये सपोर्ट तोड़ता है तो चीजें नीचे आके सौ रुपए तक यहाँ पर आ सकती है। ऊपर की बात करें तो ऊपर यहाँ पर चीजें दोबारा वन फोर्टी फोर तक यहाँ पर जा सकती है, अगर मार्केट में एक तेजी होती हुई दिखाई दी, ठीक है, तो उस टाइम आपको निकलना है, निकल जाना। बाकी यहाँ पर तेजी क्या होगी, क्या मैं इस शेयर को खरीदूंगा? हाँ, मेरी रडार पे ये शेयर है, ठीक है, और मैं इसे उस दिन खरीदूंगा जब ये शेयर 151 का लेवल क्रॉस करेगा। उससे पहले मैं इस शेयर को यहाँ पर टच नहीं करूंगा, चाहे कितना भी अट्रैक्टिव नजर आए, ठीक है। यहाँ पर निकलेगा, एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगाऊंगा, फिर उस टाइम यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर के बारे में यहाँ पर देखूंगा। बट अभी इस शेयर को टच करने का कोई मुझे रीजन नजर नहीं आता, ठीक है। आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करके, ठीक है ना, चीजों को उस हिसाब से यहाँ पर दे सकते हैं। कभी-कभी लॉस बुक करना प्रॉफिट का काम होता है, ठीक है ना। प्रॉफिट तो प्रॉफिट होता ही है, बट लॉस बुक करना भी आपके लिए कभी-कभी फायदे की चीजें हो सकती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर टाइम लग सकता है, अच्छा, और टाइम जैसे कि मैंने कहा कि एक साल मुझे लगता है कि ये शेयर अभी कुछ नहीं करने वाला, एक ही रेंज में घूमेगा। तो जहाँ पर एक साल आ, मैं लॉस में बैठा रहूँ, ठीक है, और वेट करूँ इसके ऊपर आने का, उसकी जगह मैं एक साल दूसरे शेयर में जहाँ पर मुझे तेजी नजर आती है वहां पर पैसा लगा के मैं इस शेयर को वहां से पैसे भी रिकवर कर सकता हूँ एज वेल एज प्रॉफिट भी अर्न कर सकता हूँ। तो इस तरीके से काम किया जाता है। और ये सब चीज़ सीखनी है कैसे, क्या, क्यों, किस लिए, तो आप सबसे पहले तो लाइक कमेंट शेयर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दूसरी बात, इन नंबरों को नोट करके, ठीक है, basics to advance technical research fundamental, इन सभी चीज़ों को यहाँ पर आ, सीख सकते हैं, किस तरीके से आपको स्विच करना चाहिए, कितना आप लॉस बुक कर सकते हो, कितना लॉस बुक नहीं कर सकते, वो सब चीज़ यहाँ पर हम सिखाते हैं, ठीक है। और इसी हिसाब से अगर आप 50 ट्रेड भी लेते हो ना, आपको 100% सही होने की जरूरत नहीं है, 50% भी सही होते हो ना तो आपके पैसे बन सकते हैं। कभी आप मेरी क्लास में आओगे तो मैं आपको वो चीज़ समझाते हुए नजर आऊंगा। तो thank you so much, God bless.